आप लोग देख रहे हैं मिर्चुल स्टूरेंट सपोर्ट सेर्विशिव यूट्यूब चैनल जिन दोस्तों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल के आइकन पर भी क्लिक कर लें ताके जब भी मेरी कोई assignment के solution के related या GDB के solution से related या कोई quiz के solution से related वीडियो आए तो वो सब से पहले आप लोगों तक पहुंच सके और आप उस वीडियो से सीख सके दोस्तों आज की जो मेरी वीडियो है वो CS101 Introduction to Computing का जो हमारा quiz number 1 आया हुआ है उस अवाले से है कोई शुरू करने से पहले एक बात मैं आप लोगों को बचाता चलूं के जिन बचों को Introduction to Computing सीखने में मसला आ रहा है या जिन बचों को HTML की समझ नहीं आ रही है या जिन बचों को Introduction to Computing है HTML है Java है वहां पे upload किये हैं तो आप उस चैनल पे जाएं और वहां पे जो मेरे अपने recorded lectures available हैं आप उन से भी ना फिरफ खुद फाइदा उठाएं बलके आप अपने दोस्तों को भी शेयर करें ताके उन को भी फाइदा हो उस चैनल का URL दोस्तों मैंने इस वीडियो के description में भी आड़ कर दिया है और इस वीडियो के इक्तताम पर भी आपको नजर आएगा www.youtube.com slash teachers online for you आप उस चैनल पर जाएं उसको भी subscribe कर लें और उसके भी bell के icon पर click कर लें ताके वहां पर जब भी मेरा कोई नया lecture आए तो सबसे पहले उसकी alert आपको मिल सके तो चलिए जी हम शुरू करते हैं अपना quiz और देखते हैं पहला question उसमें क्या है तोस्तों वैसे तो मैंने बहुत सारे quiz किये हैं लेकिन यहां पर for the time being मैं आप लोगों से दो quiz share करूँगा quiz number one और quiz number two यह दोनों हैं तो quiz number one ही लेकिन चुके मैंने बहुत सारे की हैं तो मैं फिर अफ दो quiz आप लोगों फे share करने लगा हूँ इसमें first quiz है उसका पहला question है which tag is used to create lift item कि हम lift item create करने के लिए कौन से tag use करते हैं उसमें item है और l item है li है और list है तो दोस्तों जब हमने कोई list बनाई हो और उसके अंदर हमने items create करने हो list item तो हम li का tag use करते हैं मतलब list item का create करने के लिए यह third वाला जो है यह हमारा इसका ठीक जवाब है next है जी microphone is the example of fill in the blank device output device, input device, storage device और none of the given option तो दोस्तों जो हमारे पास microphone होता है वो basically हमारी input device का काम करता है क्यूंकि हम उसके वरिये बोल कर computer को कोई voice यह कोई चीज record करवाते हैं तो इसलिए हमारा जो इसके अंदर second वाला है वो इसका बिलकुल ठीक जवाब है next है जी loop in flowchart and pseudocode mean a set of instruction to be executed if a specific condition is true दूसरा है a set of steps to perform at once if specific condition is true third है a set of steps to be repeated as far as specific condition remains true और last में है terminating the program as soon as a loop is encountered तो इसके अंदर जो है हमारा third वाला a set of steps to be repeated as far as specific condition remain true जब तक वो condition जो है true रहती है तो उसके तक हमारा loop जो है वो चलता रहता है तो third वाला जो है इसका ठीक जवाब है next है जी वन पॉइंट फाइव जी गिगा हर्ड्स micro professor approximately contain 30 million transistor है 25 million transistor है 10 million transistor है और 50 million transistor है दोस्तों मैंने तो लगाया है इसका 10 million transistor third वाला लेकिन आप इसको एक वर confirm कर लीजिए क्योंके मुझे ये doubtful लग रहा था कि ये लग रहा था कि ठीक नहीं है तो आप इसको एक वर confirm वरूर कर लीजिए फिलेक्ट करने से पहले अगर आपके quiz के अंदर ये question repeat होता है तो next है जी world's first large scale automatic digital computer वाव इसमें हमारे पास atos of very computer है hardware mark one है enic है ibm pc है तो इसमें enic जो है वो हमारा first digital computer है तो third वाला जो है इसका बिलकुल ठीक जवाब है next है जी bit is originate from fill in the blank decimal है binary है hexadecimal है और octal है तो जो हमारा bit है वो binary से originate हुआ है तो इसलिए second वाला जो है वो हमारा इसका ठीक जवाब है next है जी which of the following components were present in analytical engine memory only है processor only है memory professor input and output है और last में input and output है तो उसके नदर वाला जो है तो third वाला जो है what was the name of first commercial supercomputer any one है addwick है carry one है और 888 हो है तो इसमें I think carry one आएगा लेकिन मैंने जो है एनिक यूनिक यूनिवेक है और एनिक है और एडविक है और एट उस बैरी computer है तो इसमें हमारा जो first वाला है unique one तो यह हमारा इसका ठीक जवाब है इस तरीके से दोस्तों हमारा जो first वाला quiz है वो complete हो जाता है इसके बाद हम बात करते हैं जो मैंने दूफरा कोई फॉल्व किया वो भी मैं आप लोगों फे शेयर कर रहा हूं इसमें first question है fill in the blank software fit on top of fill in the blank software for performing user task इसमें system application है system productivity है application system है और system programming है तो यहां पे मैंने जो लगाया है वो first वाला system software fit on the top of the application software for performing user task तो first वाला जो है वो हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब बन जाएगा next है जी in html form for file uploading input element we use the following value input type attribute text radio hidden और file जब हमने कोई upload file का button बनाना हो तो उसके लिए हम जो tag यूज करते हैं input type is equal to वो file यूज करते हैं तो उसके पर यह हम file uploading का एक button या browse का button बना सकते हैं तो last वाला जो है वो हमारे इस सवाल का ठीक जवाब है next है जी given the html code a html mail to fn at the rate of vu.edu.pk fn at the rate of vu.edu.pk और एक tag को close किया और फिर my email dot लगा दिया read the code carefully and tell what is the output of that code कि इसकी output क्या generate हो कि browser के अंदर fn at the rate of vu.edu.pk fn at the rate of vu.edu.pk my email fn at the rate of vu.edu.pk fn at the rate of vu.edu.pk and my email तो अब देखें दोस्तों इसकी मुझे बती हैं समय नहीं आई वैफे तो मुझे html अच्छे तरीकी से आदी अब इसके अंदर देखें यहां पर जो एंगल ब्रैकेट के बाद है ahfan लिखा हुआ है अब यह ahfan तो यह first वाली option के अंदर आता है अब बाकी के अंदर जो है वो ahfan नहीं आ रहा लेकिन अब चूंके इसके बाद my email dot लगा हुआ है अब वो हमारा last वाले के साथ लगा हुआ है लेकिन अगर हम spell को देखें तो वो हमारा first वाला बनता है तो मैंने जो है वो इसका fourth वाला लगाया उसकी वज़ा यह है क्योंकि email address के साथ my email dot भी लिखा हुआ है तो हमारी जो browser के अंदर output generate होनी है उसमें भी my email dot लिखा हुआ आएगा लेकिन अगर हम email address के अंदर यह एसान को देखें तो एसान जो है इसकी spelling mistake है I think लेकिन इसका जो जवाब है वो यही fourth वाला ही बनता है और मैंने इसके बाद next question एज डिजिटल computer possess two neutral states fill in the blanks and fill in the blanks on on है on off है off off है और none of the given option है तो इसमें जो हमरे पर आफ जो हैं वो दो ही state होती है एक on की एक off की तो second वाला जो है वो हमारे इस सवाल का ठीक जवाब आ जाएगा fifth number पर है first computer design for commercial application वाव युनिक युनिवेक है वन एनिक है एडविक है और यह question दुबारा repeat है इसका मैंने पिछले कुईव के अंदर first वाला लगाया था तो इसमें भी मैंने युनिवेक first वाला ही लगाया next strategy the best strategy used for complex boolean operation is called boot force है और greedy algorithm है divide and concur है और none of the given option है तो मैंने जो है इसका second वाला greedy algorithm इसका लगाया है और यही इसका जवाब है next strategy linux is villainy blank type of operating system single user multi user distributed or none of the given option तो इसका बैने जो है वो single user option first वाला लगाया है और यही इसका ठीक जवाब है next strategy algorithm is a sequence of steps that can be taken to solve a given fill in the blank task है process problem है और all of the given option है और हमने जो algorithm की definition है वो यही पड़ी है it is a sequence of steps to solve a problem तो problem जो है वो इसमें third number पे लिखा हुआ है तो third number वाला जो है वो हमारा इसका ठीक जवाब है second last question है अरिथमेटिक एंड लॉजिकल यूनेट अल्फो नोन एव फ्लोटिंग यूनेट है इंटीजरी यूनेट है करेक्टरी यूनेट है और कंट्रोल यूनेट है ALU जो है वो बिफिकली इंटीजरी यूनेट है तो मैंने second वाला जो है इसका लगाया है जार लास्ट कस्टेशन है जि अनलाटिकल इंजिन वाज द्चुन साइस है और जनल परपस है तो जो एनलेटिकल इंजन था यह सफ्ट हमारा जनल परपस कम्प्यूटर था तो इसमें लास्ट वाला है वह हमारे इस सवाल का ठीक जवाब है दोस्तों यह था हमारा कुई जिन बच्चों को सीखने में मफला आ रहा है या इस सब्जेक्ट को सीखने में मफला आ रहा है तो मेरे अपने लेक्चर्स रिकॉर्डेड मेरे चैनल 24R7 टीचर्स ऑनलाइन पर अवेलेबल हैं आप वहां पर जाए उसका जो यूरल आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है www.youtube dot com flash teachers online for you आप उसके जाएं और उसके जो लेक्चर्स अवेलेबल हैं उन पर फायता उठाएं और आप अपने दोफ्तों को भी शेयर करें दोफ्तों पिलते हैं अगली किसी एक assignment solution की वीडियो के साथ या gdb की solution की वीडियो के साथ उस वकत तक के लिए मौफिन भाई को इज दे यह जाएं थैंकि यू वेरि मुश्टों अलाह अफिफ